हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल filmy Khabri में। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं टाइगर श्रॉफ की आने वाली फिल्म ganpath के बारे में, जिसे लेकर बॉलीवुड में काफी ज्यादा बज़ बना हुआ है। इस फिल्म को लेकर एक नया अपडेट सामने आया है, वही अपडेट हम आपके साथ आज शेयर करने वाले हैं। लेकिन वीडियो को स्टार्ट करें उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब तो जरूर ही कर लें, क्योंकि हम यहाँ रोज बॉलीवुड से जुड़ी अपडेट्स लाते रहते हैं। tiger shroff Kriti Sanon की अपकमिंग फिल्म ganpath पहली बार amitabh bachchan भी देखने को मिलेंगे। यह फिल्म लंबे वक्त से दर्शकों के बीच चर्चा का विषय बनी हुई है। इसे लेकर काफी ज्यादा बज़ भी क्रिएटेड है। इसी बीच मेकर्स ने फिल्म का टीजर लॉन्च कर दिया है। टीजर में एक बार फिर से tiger shroff का एक्शन देखने को मिल रहा है। दोस्तों, आपको बता दें कि मेकर्स ऐलान के अनुसार फिल्म ganpath का पहला पार्ट 20 अक्टूबर 2023 को सिनेमाघरों में रिलीज करेंगे, जिससे ये कंफर्म तो होता है कि इस फिल्म के दो या उससे ज्यादा पार्ट्स होंगे। दोस्तों, आपको बता दें कि फिल्म के टीजर्स को मेकर्स सहित फिल्म की कास्ट ने भी अपने-अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स पर शेयर किया है। टीजर को शेयर करते हुए tiger shroff ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर लिखा, ऐसी एक दुनिया जहां आतंक का है राज, वहां ganpath आ रहा है बनके अपने लोगों की आवाज। शानदार एंटरटेनर 20 अक्टूबर 2023 को रिलीज कर रहा हूं। इस दशहरे सिनेमाघरों में धमाल मचाने के लिए पूरी तरह से तैयार हूं। टीजर की शुरुआत ganpath की जय जयकार करने वाली भीड़ के धुंधले सीन से होती है। इसके बाद tiger shroff का दृश्य आता है जिसमें वह अपने पूरी तरह से फिट बॉडी दिखा रहे हैं। एक काले रंग का बनियान पहने हुए टाइगर का टशन देखते ही बन रहा है। दोस्तों, आपको बता दें कि टाइगर की यह फिल्म को हिंदी समेत तेलुगु, तमिल, मलयालम और कन्नड़ में रिलीज किया जाएगा। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इस फिल्म की कहानी दर्शकों को 2090 की दुनिया में ले जाएगी। फिल्म के निर्देशक विकास बहल ऐसा करने के लिए बहुत मेहनत कर रहे हैं ताकि दर्शक निराश न हो। फिल्म का नाम ganpath इसलिए रखा गया है क्योंकि टाइगर फिल्म में गणपति के भक्त बताए गए हैं। तो दोस्तों, अब आप हमें बताइए कि क्या आपने अभी तक इस फिल्म का टीजर देखा? अगर हाँ तो हमें जरूर बताइए कि आपको कैसा लगा। और अब आप यहाँ तक आ ही गए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब किए बिना कहीं मत जाइएगा।